इस लेक्चर में हम Stellar System के बारे में पढ़ेंगे। स्टील शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ है कॉलम। स्टील शब्द वॉन टिघैम के द्वारा दिया गया था। स्टील के एलिमेंट्स की बात करें तो एंडोडर्मिस के अंदर की ओर पाए जाने वाले सभी टिश्यूज स्टील के एलिमेंट्स कहलाते हैं, जैसे पेरिसाइकल, फ्लोएम, जाइलम, मेडुला व कंजंक्टिव टिश्यू। इनमें से पेरिसाइकल, मेडुला व कंजंक्टिव टिश्यू ये तीनों उपस्थित हो भी सकते हैं और नहीं भी, जबकि फ्लोएम व जाइलम जो हैं वो हमेशा उपस्थित होते हैं। स्टील के टाइप्स की बात करें तो Angiosperms में दो प्रकार के स्टील पाए जाते हैं, you steel and अटेक्टोस्टील। जब स्टेम के अंदर वास्कुलर बंडल्स एक रिंग में अरेंज्ड होते हैं तो इसे you steel कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। You steel dicot stem में पाया जाता है। जब स्टेम के अंदर वास्कुलर बंडल्स ग्राउंड टिश्यू में बिखरे हुए रहते हैं तो इसे अटेक्टोस्टील कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। अटेक्टोस्टील को मोस्ट एडवांस्ड टाइप का स्टील माना जाता है। अटेक्टोस्टील मोनोकोट स्टेम में पाया जाता है। जाइलम के टाइप्स की बात करें तो तीन मुख्य आधार हैं, based upon size, based upon position of protoxylem and based upon number of protoxylem arms. Size के आधार पर जाइलम दो प्रकार का होता है, प्रोटोजाइलम व मेटाजाइलम। प्रोटोजाइलम साइज में छोटा व पहले बनता है, जबकि मेटाजाइलम साइज में बड़ा व बाद में बनता है, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। प्रोटोजाइलम की पोजीशन के आधार पर जाइलम तीन प्रकार का होता है, एक्सार्च, एंडार्च व मेजार्च। एक्सार्च को सेंट्रीपीटल जाइलम भी कहते हैं और एंडार्च को सेंट्रीफ्यूगल जाइलम भी कहते हैं। जब प्रोटोजाइलम परिधि की ओर होता है और मेटाजाइलम केंद्र की ओर होता है, अर्थात ओरिजिन बाहर से अंदर की ओर होती है, तो इसे एक्सार्च कंडीशन कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। एक्सार्च कंडीशन Angiosperm प्लांट्स की रूट्स में पाई जाती है। जब प्रोटोजाइलम केंद्र की ओर होता है और मेटाजाइलम परिधि की ओर होता है, अर्थात ओरिजिन अंदर से बाहर की ओर होता है, तो इसे एंडार्च कंडीशन कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। एंडार्च कंडीशन Angiosperm प्लांट्स के स्टेम में पाई जाती है।
जब मेटाजाइलम प्रोटोजाइलम को चारों ओर से घेर लेता है तो इसे मिजार्च कंडीशन कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। मिजार्च कंडीशन कुकुरबिटा स्टेम व फर्न मेरिस्टील में देखने को मिलती है। प्रोटोजाइलम भुजाओं की संख्या के आधार पर जाइलम सात प्रकार का होता है। प्रोटोजाइलम की एक भुजा है तो मोनार्च, दो भुजाएँ हैं तो डाईआर्च, तीन भुजाएँ हैं तो ट्राईआर्च, चार भुजाएँ हैं तो टेट्रार्च, पाँच भुजाएँ हैं तो पेंटार्च, छह भुजाएँ हैं तो हेक्सार्च और यदि छः से अधिक भुजाएँ हैं तो उसे पॉलीआर्च कंडीशन कहते हैं। वास्कुलर बंडल्स की बात करें तो जाइलम व फ्लोएम के ग्रुप को वास्कुलर बंडल कहते हैं। ये केवल जिम्नोस्पर्म्स व Angiosperms में ही पाए जाते हैं। जाइलम एंड फ्लोएम की स्थिति के आधार पर वास्कुलर बंडल्स तीन प्रकार के होते हैं, radial vascular bundles, conjoint vascular bundles and concentric vascular bundles. जब जाइलम व फ्लोएम अलग अलग त्रिज्याओं पर पाए जाते हैं तो इन्हें रेडियल वास्कुलर बंडल्स कहते हैं। इनमें हमेशा एक्सार्च कंडीशन पाई जाती है, जैसा कि डायग्राम्स में प्रदर्शित किया गया है। Radial vascular bundles angiosperm plants की रूट्स में पाए जाते हैं। डाइकोट रूट्स में डाइआर्च टू हेक्सार्च कंडीशन पाई जाती है, वह पिथ लेस डेवलप्ड या एब्सेंट होती है, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। जबकि मोनोकोट रूट में पॉलीआर्च कंडीशन पाई जाती है और पिथ वेल डेवलप्ड होती है, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। जब जाइलम व फ्लोएम दोनों एक ही त्रिज्या पर पाए जाते हैं तो इन्हें कॉन्जॉइंट वास्कुलर बंडल्स कहते हैं। इस प्रकार के वास्कुलर बंडल्स Angiosperms प्लांट्स के स्टेम्स में पाए जाते हैं। कॉन्जॉइंट वास्कुलर बंडल्स को फर्दर आगे दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, collateral vascular bundles and bicollateral vascular bundles. जब फ्लोएम परिधि की ओर व जाइलम सेंटर की ओर डायरेक्टेड होता है तो इन्हें कोलेटरल वास्कुलर बंडल्स कहते हैं। इनमें हमेशा एंडार्च कंडीशन पाई जाती है। कैम्बियम की उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर ये दो प्रकार के होते हैं, ओपन एंड क्लोज्ड। कैम्बियम उपस्थित हो तो इन्हें ओपन वास्कुलर बंडल्स कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। Open vascular bundles gymnosperms and dicots के स्टेम में पाए जाते हैं। यदि कैम्बियम अनुपस्थित हो तो इन्हें क्लोज्ड वास्कुलर बंडल्स कहते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। Closed vascular bundles monocot stem में देखने को मिलते हैं। जब जाइलम के बाहर व भीतर दोनों ओर फ्लोएम पाया जाता है तो इन्हें बाइकोलेटरल वास्कुलर बंडल्स कहते हैं। ये हमेशा ओपन होते हैं और इनमें हमेशा मिजार्च कंडीशन पाई जाती है, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है।
बाइकोलेटरल वास्कुलर बंडल्स कुकुरबिटेसी व सोलेनेसी फैमिलीज के मेंबर्स में पाए जाते हैं। कॉन्सेंट्रिक वास्कुलर बंडल्स में एक वास्कुलर टिश्यू दूसरे वास्कुलर टिश्यू को चारों ओर से घेरता है। ये हमेशा क्लोज्ड होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एम्फीक्राइबल एंड एम्फीवेसल। एम्फीक्राइबल को हाइड्रोसेंट्रिक भी कहते हैं और एम्फीवेसल को लेप्टोसेंट्रिक भी कहते हैं। जब जाइलम सेंटर में व फ्लोएम चारों ओर पाया जाता है तो इसे एम्फीक्राइबल या हाइड्रोसेंट्रिक कहते हैं। जाइलम हमेशा मिजार्च कंडीशन में होता है, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। एम्फीक्राइबल वास्कुलर बंडल्स फर्न मेरिस्टील में पाया जाता है। जब फ्लोएम सेंटर में व जाइलम चारों ओर पाया जाता है तो इसे एम्फीवेसल या लेप्टोसेंट्रिक वास्कुलर बंडल कहते हैं। ये वास्कुलर बंडल्स सेकेंडरी रूप से उत्पन्न होते हैं, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। एम्फीवेसल या लेप्टोसेंट्रिक वास्कुलर बंडल्स ड्रेसिना व यक्का में देखने को मिलते हैं। ड्रेसिना को ड्रैगन्स फ्लाई भी कहा जाता है। कुछ अन्य इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो नंबर ऑफ जाइलिक कंडीशंस के आधार पर वास्कुलर बंडल्स दो प्रकार के होते हैं, monoxylic vascular bundles and diploxylic vascular bundles. जब एक वास्कुलर बंडल में केवल एक ही प्रकार की कंडीशन एक्सार्च या एंडार्च पाई जाती है तो इसे मोनोजाइलिक वास्कुलर बंडल कहते हैं। अधिकांश पौधों में मोनोजाइलिक कंडीशन ही देखने को मिलती है, परंतु जब एक वास्कुलर बंडल में दोनों प्रकार की कंडीशन एक्सार्च एंड एंडार्च पाई जाती है तो इसे डिप्लोजाइलिक वास्कुलर बंडल कहते हैं। इस प्रकार के वास्कुलर बंडल्स बहुत कम प्लांट्स में देखने को मिलते हैं, जैसे साइकस के लीफलेट या रैकिस में, जैसा कि डायग्राम में प्रदर्शित किया गया है। वास्कुलर ट्रांजिशन जोन की बात करें तो हाइपोकोटाइल जोन में रूट के वास्कुलर बंडल्स स्टेम के वास्कुलर बंडल्स से जुड़ते हैं। इस क्षेत्र को वास्कुलर ट्रांजिशन जोन कहते हैं। ड्वार्फ बंडल्स की बात करें तो ऐसे वास्कुलर बंडल्स जो केवल जाइलम या फ्लोएम के बने होते हैं ड्वार्फ बंडल्स कहलाते हैं। पीनिया में जाइलम बंडल्स पाए जाते हैं व कुस्कुटा में फ्लोएम बंडल्स पाए जाते हैं।